आप देख रहे हैं TNB प्रिधार मंत्री ने गोशना की कि 15-18 साल के बच्चों के लिए वेक्सिनेशन 3 जनवरी 2022 से शुरू कर दिया जाएगा इससे स्कूल जाने वाले बच्चों को संक्रमन से बचने में मदद मिलेगी होई हेल्थ केर और फ्रेंट लाइन वर्कर्स को 10 जनवरी से वेक्सिन की बुस्टर डोस दी जाएगी देश की बुज़ुर्ग अबादी जो पहले से ही किसी बिमारी से पिरित है उनके लिए डॉक्टरों की सला के बाद बुस्टर डोस दस जनवरी 2022 से मिलने शुरू हो जाएगी प्रदार मंदरी की से घोशना पर जसलोक अस्पताल की डॉक्टर राजिश एमपारिक ने कहा कि वस्तरकार की से फैसले से बहुत खोश है बच्चों को वैक्सिन की जरूरत और बुस्टर डोस पर काफी पहले से बोला जा रहा था जो एक बहुत अच्छा प्रयास है मिदानता अस्पताल की CMD डॉक्टर नरेश त्रहान का कहना है कि पहले 12 से 18 की खावर मिली थी लेकिन इसे 15 से 18 कर दिया गया है जो इसका पहला फेज है आने वाली समय में इसे कम उम्रेके बच्चे को भी दिया जाएगा ये वैक्सीन भारत में बनी है उन्होंने ये भी कहा कि हेल्थ केर और फ्रेंट लाइन वर्कर्स और बुजदूर्गों के लिए बुस्टर डोस हैं जो देश के लिए बहुत अच्छा कदम है डॉक्टर त्रेहा ने ये भी कहा कि कोवीड और वैक्सीन को लेकर अफवाहों पर ध्यान नहीं देना चाहिए जो भी दवाएं आती हैं उन्हें वैग्यानिकों और एक्सपर्ट की सला के बाद ही लाया जाता है इससे लोगों का फायदा ही होगा बच्चों को अगर वैक्सीन दी जाएगी तो वे अस्कूल जा सकेंगे जिससे उनका विकास होगा क्योंकि वे एक लंबे समय से अपने घरों में कैद हैं उन्होंने ये भी कहा कि भारत बायोटे के को वैक्सीन का वायरिस डेड वायरिस है और इतनी वैक्सीन देने के बाद ये साबित भी हो गया कि ये सुरक्षित है डॉक्टर त्रिहा ने ये भी कहा कि माता पिता अपने बच्चों को सुरक्षित रखने के लिए बहुत आतुर है बच्चों पर कोरोना का असर कम होता है लेकिन अगर उन्हें वैक्सीनेट नहीं किया गया तो वे अपने घर में रहने वाले बुज़र्गों को भी संक्रमित कर सकते हैं जो काफी गंभीर है और ये भी कहा कि 15-18 साल के बच्चों में वैक्सीन दी जाएगी लेकिन पहले वे बच्चे वैक्सीन लगवाएं जिने पहले से ही कोई न कोई बिमारी है कैंसर रोक के एक्सवर्ट डॉक्टर अंशुमन का कहना है कि यह गूड गवर्णेंस का सही उधारन है 15-18 साल के बच्चों की जन्संग क्या जादा है जिने फ़र्स्ट फेज में शामिल किया गया है बाकी कम उम्री के बच्चों को दूसरे फेज में टीका दिया जाएगा इस घोशना के बाद ग्री मंत्री अमित्षा ने ट्वीटर प्र कहा कि सावधानी, सजग्ता और वैक्सीन ही हमें करोना के खतर से दूर रग उस पर विजय दिलवा सकती है सभी फ्रेंट लाइन करोना युद्धाव ने बहुत बहुदरी से देश की अध्भूत सेवा की है उनके स्वास्ट की चिंता करते हुए उन्हें प्रिक्योशन डोस देने के निनने के लिए मोधी जी का अभिननन करता हूँ साती साट वर्ष से अधिक आयू के को मॉर्बिडिटी वाले नागरीकों को भी प्रिक्योशन डोस उपलाब्ध होगी बचों की वैक्सिन पर स्वास्ट मंत्री मंसुक मंडाविया ने धनिवाद देते हुए कहा कि इससे कोरोना के खिलाफ लड़ाई में मजबूती हैगी प्रिधान मंत्री जी द्वार लिएगे इस महत्तपूर्ण निने से देश सबका प्रियास के मंत्र के साथ कोरोना से लड़ाई में और अधीक मजबूत होगा इन निनेओं के लिए मैं उनका हिर्देश से धन्यवाद करता हूँ मुझे विश्वास है कि उनके आगरा अनुसार देश्वासी कोरोना से जुरे नियमों का पालन करेंगे वही पियमोदी के इस फैसले के बाद महराश्टा के मुख्यमंत्री उद्व ठाकरे ने सरकार के इस फैसले का भी सुवागत किया वही आदित ठाकरे ने ट्विट करके उनकी मांगों को सरकार ने पूरा किया इस बात की उन्हें खुशी है दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्वीन के जिरुवाल ने भी अपने खुशी जाहरी करते हुए कहा कि प्रिधार मंत्री का ये फैसला बहल सुखद है इसके साथ ही ये अभी जानकारी दी गई कि दिल्ली में निन्याम्य फिजदी लोगों ने करोणा वैक्सिन का पहला डोस और सत्तर फिजदी ने दूसरा डोस ले लिया है मुझे खुशी है आज प्रिधार मंत्री जी ने फ्रन्ट लैन वाकर के लिए बुस्टर डोस का एलान किया बुस्टर डोस सब को लगनी चाहिए इसके लाबा पंदरा से अठारा साल के बच्चों को अब वैक्सिन लग पाएगे ये बहत सुखद बात है वही क्रिस्मस पर प्रिधार मंत्री किया गोशना बच्चों के लिए किसी क्रिस्मस गिफ्ट से कम नहीं है देश भर में इस फैसले की सराना की जा रही है खबरों में फिलाल इतना ही देश और दुनिया की ताजा अपडेट्स के लिए लॉग इन करें www.denationalbulletin.in.per